नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से Mithun Rashi 8 मार्च से 14 मार्च 2023 पाँच मुख्य कार्य होकर रहेगा। मिथुन राशि के जातकों, आज हम आपके लिए बात कर रहे हैं इस वीडियो में साप्ताहिक राशिफल, यानी कि मार्च महीने का दूसरा सप्ताह 8 मार्च से लेकर 14 मार्च 2023 तक का समय कैसे रहेगा, आपका करियर कैसा रहेगा, बिजनेस व्यापार कारोबार कैसे रहेगा इस सप्ताह, पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, दाम्पत्य जीवन वैवाहिक जीवन कैसे रहेगा, शिक्षा का स्तर कैसा रहेगा, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, लव लाइफ कैसी रहेगी, प्रत्येक क्षेत्रों के बारे में चर्चा करेंगे क्योंकि ये वीडियो बहुत ही खास रहेगी। इस सप्ताह कई बड़े राजयोग और धनयोग का निर्माण हो रहा है जो कि बहुत अच्छा रहेगा। होली के पर्व से सप्ताह की शुरुआत हो रही है जो कि अपने आप में एक इस सप्ताह को खास बना रहा है। तो चलिए मिथुन राशि को सबसे पहले हम यानी कि शुरुआत करेंगे दिन की। तो देखिए होली के पर्व से दिन की शुरुआत हो रही है 8 मार्च से। होली का पावन पर्व भी रहेगा, होली उत्सव रहेगी और चैत्र मास के कृष्ण पक्ष आज प्रतिपदा तिथि से शुरुआत होगी, रंगों वाली होली से शुरुआत और अंत 14 मार्च को चैत्र कृष्ण सप्तमी से होगी। दोस्तों बता दें कि चंद्रमा की स्थिति कन्या राशि पे, तुला राशि पे और वृश्चिक राशि पे रहेगी। सूर्यदेव रहेंगे कुंभ राशि पे, मंगल देव यहाँ पर रहेंगे वृषभ राशि में और सात को बड़ा परिवर्तन होगा इनका। बुध ग्रह भी कुंभ राशि में रहेंगे, शुक्र मीन राशि में, फिर इनका मेष में परिवर्तन होगा 12 को, यानी कि मंगल और शुक्र का परिवर्तन होगा। साथ ही साथ बता दें कि यहाँ पर शनिदेव कुंभ राशि में, राहु मेष में और केतु तुला में, गुरुदेव मीन राशि में रहेंगे। तो ये थी कुछ ग्रह गोचरी स्थितियाँ। अब इन्हीं के आधार पर जानेंगे मिथुन राशि की आपके लिए यह सप्ताह कैसे रहेगा, 8 मार्च से लेकर 14 मार्च 2023 तक का समय कैसे रहेगा, वो कौन से मुख्य कार्य रहेंगे पांच जो होकर रहेंगे। चलिए सबसे पहले करियर और बिजनेस व्यापार कारोबार की बात कर लेते हैं। तो देखिए करियर में तो बड़े उपलब्धि प्राप्त हो गई। करियर में मिथुन राशि का तो इस सप्ताह चार चांद लग जाएंगे। उम्मीद से कहीं ज़्यादा धन की प्राप्ति होगी, उम्मीद से कहीं ज़्यादा आपको मान सम्मान और यानी बड़े पद मिल सकते हैं। उच्च अधिकारी आपके कार्य क्षेत्र में आपकी प्रशंसा करेंगे। बिजनेस व्यापार में भी आप तरक्की करेंगे। लाभ की स्थिति बनी रहेगी, रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। नए बिजनेस व्यापार की शुरुआत कर सकते हैं और अधूरे कार्यों को पूरा करेंगे। मनचाही सफलताएं प्राप्त होंगी। प्रत्येक कार्य आसानी से पूरे होंगे। लंबे समय से पेंडिंग काम भी पूरे होंगे। मिथुन राशि को अभी तक अगर कोई कार्य नहीं बना तो वो कार्य भी बनेगा। साथ ही साथ ये सप्ताह आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। होली का पावन पर्व भी है तो होली के पर्व से भी सप्ताह की शुरुआत होगी।
बता दें कि नए डिसीज़न ले सकते हैं। नई जॉब लगने की संभावना बन रही है। विदेश में जो लोग रहते हैं, उनके लिए बहुत अच्छी खुशखबरी रहेगी। विदेश में रहने वाले मिथुन राशि को आपको बिज़नेस, व्यापार और नौकरी दोनों में बड़ी उपलब्धि प्राप्त होगी। साथ ही साथ मान सम्मान की प्राप्ति होगी। घर परिवार के लिए उचित समय निकाल पाएँगे। कुछ नए निर्णय, नए डिसीज़न लेने में सक्षम रहेंगे। कार्यक्षेत्र में आपको अधिक से अधिक मुनाफा प्राप्त होगा। लंबे समय से पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे। मनचाही सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। नौकरी में प्रमोशन के साथ साथ सैलरी में वृद्धि होगी। माँ लक्ष्मी कृपा से कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। तो पहला कार्य आपका नौकरी से संबंधित होगा और कई बड़े यानी कार्य अगर बैंक से संबंधित रुके हुए थे तो वो कार्य बनेंगे। पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे। बिज़नेस व्यापार में लाभ होगा। कई अधूरे कार्य भी पूरे होंगे। मनचाही सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। इस सप्ताह आप विदेश जाने की योजना बना सकते हैं। विदेश से भी लाभ होगा। कई बड़ी चुनौतियाँ जो थी वो दूर होंगी और साथ ही बड़े बुज़ुर्गों का सहयोग प्राप्त होगा। धनयोग और राजयोग का निर्माण होने से लाभ होगा। नए बिज़नेस व्यापार से तो जुड़ सकते हैं, नए बिज़नेस व्यापार का प्रारंभ कर सकते हैं और अभी तक जो घाटे का सौदा चल रहा था, मुनाफा नहीं हो पा रहा था, तो इस सप्ताह मुनाफा होगा। अधिक से अधिक लाभ देखने को मिलेंगे, अधिक से अधिक फायदा देखने को मिलेगा। बता दें कि धन व्यापार में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा, पराक्रम में वृद्धि होगी और कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता नजर आएगा। स्वास्थ्य को लेकर जो चिंताएँ थी, जो परेशानियाँ थी, वो दूर होंगी। हालाँकि छोटी मोटी स्वास्थ्य को लेकर संबंधित समस्याएँ हो सकती हैं, जैसे कि खान पीन को लेकर पेट की समस्या, सर दर्द, जुकाम, सर्दी की समस्या हो सकती है, इसलिए कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। हालाँकि इसमें आपको राहत मिलती नजर आएगी। सरकार की तरफ से भी कोई विशेष खुशखबरी प्राप्त हो सकती है इस सप्ताह। इस सप्ताह यानी कि 8 मार्च से 14 मार्च तक जो समय रहेगा बहुत ही शानदार रहेगा। आपको नई उपलब्धि प्राप्त होगी, नए कार्यों से जुड़ सकते हैं। नए कार्य जो अभी तक नहीं बन पा रहे थे उन कार्यों से मुनाफा प्राप्त होगा। लंबे समय से पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे। बता दें कि इसमें आपके द्वारा लिए गए निर्णय काफ़ी सराहनीय होंगे। जो भी कार्य करेंगे, जो भी निर्णय लेंगे, सफलता अवश्य मिलेगी और जीवन साथी से भी सहयोग की प्राप्ति होगी। जीवन साथी से संबंध काफ़ी मधुर बने रहेंगे। बता दें कि यानी कि जो सप्ताह की शुरुआत हो रही है 8 मार्च से होगी और होली का पावन पर्व भी है, होली का उत्सव है, तो होली के खुशी में, होली के जश्न में भी आप डूबते नजर आएँगे। क्योंकि होली का महापर्व है, यानी कि रंगों वाली होली है, तो भाईचारे का दिन है, एक दूसरे को गले लगाते नजर आएँगे, दुश्मन विरोधियों को भी गले लगाते नजर आएँगे, क्योंकि ये दिन मिलन का दिन होता है। तो 8 मार्च से यानी कि दिन की शुरुआत होली के महापर्व से होगी, इसलिए ये सप्ताह आपके लिए बहुत रहेगा। चार चाँद लग जाएँगे इस सप्ताह, प्रत्येक कार्यों में चार चाँद लग जाएँगे। घर में यानी कि संतान की प्राप्ति, घर में खुशियाँ, माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा बरसेगी। माँ लक्ष्मी कृपा से कई कार्य जो अधूरे थे वो पूरे होंगे।
साथ ही साथ नई उपलब्धि प्राप्त होगी, नए कार्यों से जुड़ेंगे। प्रेम जीवन में खुशियाँ, लव लाइफ भी अच्छी रहेगी। लव पार्टनर को आज यानी कि कुछ गिफ्ट और उपहार स्वरूप इस सप्ताह दे सकते हैं। इस सप्ताह शिक्षा के क्षेत्र में आपको बड़ी कामयाबी प्राप्त होगी, बड़ी उपलब्धि प्राप्त होगी। लंबे समय से पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे, मनचाही सफलताएं प्राप्त होंगी। प्रत्येक कार्य आसानी से पूरे होंगे। लंबे समय से पेंडिंग कामों को पूरा करने का मन बना सकते हैं, अधूरे कार्यों को पूरा करेंगे। साथ ही साथ पार्टनर का लाभ होगा और इसमें आपके द्वारा सोचे हुए कार्य भी पूरे होंगे। निश्चित तौर पे होली के दिन से इस सप्ताह की शुरुआत हो रही है, इसलिए इम्पोर्टेंट कार्य जरूर करें। जैसे कि एक दूसरे को आप यानी कि मीठा पान जरूर खिलाएं। मीठे पान के खिलाने से आपके शत्रु भी आपके कदमों पर होंगे। ये उपाय जरूर कर लीजिएगा। मीठा पान का बीरा आपके घर में जो कुछ भी आए सबको खिलाइए, क्योंकि पान से हम स्वागत करते हैं, मीठा मिष्ठान से स्वागत करते हैं, इसलिए इस दिन मीठे पकवान का यानी कि खान पीन जरूर करें इस सप्ताह। तो कुल मिला कहा जाए तो बहुत अच्छा रहेगा और साथ ही स्वास्थ्य को लेकर भी अच्छा रहेगा। विदेश की स्थिति अच्छी रहेगी, विदेश जाने का शुभ समाचार मिल सकता है। नौकरी की स्थिति अच्छी रहेगी, लॉटरी सट्टा से लाभ होगा, आकस्मिक रूप से लाभ होगा इस सप्ताह। इनकम की बढ़ोतरी होगी और बैंक बैलेंस बढ़ेगा। बैंक क्षेत्र से कोई लोन वगैरह मंजूर हो सकता है जो मुख्य कार्य होकर रहेगा। घर का निर्माण होगा, विदेश की यात्रा होगी। विदेश में रहने वाले जो आप लोग हैं आपको बड़ी बड़ी उपलब्धि प्राप्त होगी, बहुत बड़ी कामयाबी प्राप्त होगी। तो कुल मिला के ओवरऑल कहा जाए तो यह सप्ताह बहुत ही अच्छा रहेगा, आपकी कामयाबी को चार चांद लगा देगा। यानी 8 मार्च से 14 मार्च 2023 तक का समय आपके लिए बहुत ही शानदार रहने वाला है। कामयाबी दस्तक कदम चूमती नजर आएगी। जमीन प्रॉपर्टी खरीदारी करेंगे, साथ ही गाड़ी वाहन का सुख साधन प्राप्त करेंगे। तो यानी कहा जाए तो बहुत ही अच्छा रहेगा ये सप्ताह। तो ये था आपके लिए 8 मार्च से लेकर 14 मार्च 2023 तक का राशिफल, जो कि ये साप्ताहिक राशिफल है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों को अधिक से अधिक यानी कि शेयर कर दीजिएगा और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय शनिदेव, जय माँ लक्ष्मी।